हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। और मैं अभी काम करूंगी अपनी किचन का। मेरी किचन बिल्कुल फैली हुई है, हालांकि खाना तो मैंने बना दिया है। और खाने में मैंने बनाए आलू बंद गोभी। तो आज मैंने सिंपल सी सब्जी बनाई है क्योंकि खाने का कुछ भी मन नहीं था सुबह से, तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी मेरी, तो मैं आज पूरा दिन लेटी रही, मैंने काम भी नहीं किया। और बस मैं अभी उठी हूँ शाम को और दवाई लेके आई। जैसे ही मुझे आराम हुआ तो फिर मैंने सोचा सबसे पहले मैं खाना बना देती हूँ क्योंकि फिर लेट हो जाएंगे, रात का टाइम है, बच्चे फिर खाए बगैर कहीं सो ना जाए। वैसे तो सोते नहीं है ये, नौ दस ग्यारह बजे से पहले नहीं सोते हैं। तो फिर मैंने पहले खाना बना दिया, फिर मैंने सोचा किचन संभालूंगी अपनी। और बर्तन भी मैंने सारे धुले हैं अभी थोड़ी देर पहले, तो बस खाने जो खाएंगे उसके बर्तन होंगे वो सब साफ करूंगी। और किचन की हालत मेरी इतनी ज़्यादा ख़राब है ना, मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। मुझे ये सारी क्लीन करनी पड़ेगी क्योंकि आज मैंने पूरा दिन से कुछ भी काम नहीं किया था बिल्कुल भी। आज मैं पूरा दिन से लेटी हुई थी, सर में इतना ज़्यादा दर्द था मेरे, बहुत ज़्यादा। तो बस अभी काम करने के बाद मैं अपना पूरा घर संभालूंगी और किचन संभालूंगी, जो कि मेरा काम आज सुबह से नहीं हुआ। क्योंकि जो हम अपना काम टाइम से करके दिखाते हैं आप लोगों को, तो जो टाइम से नहीं होता वो चीज़ें भी हमें दिखानी चाहिए, क्योंकि वो हो जाता कि तबीयत ख़राब की वजह से हमारा काम नहीं हो पाता। और दूध मेरा थोड़ा सा निकल गया, गैस बंद कर दी वैसे मैंने, थोड़ा ही आया था बाहर। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और ये नाइट रूटीन है मेरी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, और उम्मीद करूंगी कि आप लोगों को नाइट रूटीन मेरा पसंद आएगा। और जो मेरे अच्छे वाले सब्सक्राइबर हैं वो अच्छे से वीडियो को वॉच करेंगे और पसंद करेंगे। तो चलिए फिर इसी के साथ स्टार्ट कर लेते हैं अपना वीडियो। और सबसे पहले मैं रखूंगी फ्रिज में आटा, क्योंकि फिर मैं भूल जाती हूँ सुबह, सु-, मतलब सुबह नहीं, अभी भूल गई तो सुबह ऐसे ही रखा रह जाएगा। क्या करो, सब दिखाना चाहिए ना, तुम्हारा भी दिखाना चाहिए, वीडियो में तो आना चाहिए जो भी कुछ कर रहे हो तुम लोग।
ये मेरे में छिलके फेंक रहा है, ये वाले उतार देता है तो फेंक भी देता है फिर। हाँ नहीं तो।
और गुड्डू क्या कह रहा, मम्मी को आलस आने लगा, छिलके नहीं उतारती आलू में से।
और क्या नहीं।
अरे इन दिनों के आलू ऐसे ही होते हैं, छिलके नहीं उतरते इनके, इनके छिलके उतरते नहीं है, तो मैंने ऐसे ही बना दिया गुड़िया।
उतारा आलू और ले आओ, आलू और ले आओ, कम पड़ गई। आलू और ले आओ, कमी पड़ गई मम्मा।
कमी पड़ गए। और ये रे, ये ले ले, ला फिर लेके आऊं आलू उठा के दे, ला दे अपनी प्लेट, आलू लेके आ रही हूँ, दे
रोटी ले जाओगे या यहीं?
प्लेट उठा दे। हाँ प्लेट में ले आऊंगी। गुड़िया को खाने और बहुत सारे आलू। और दो दिन से हमारे घर में आलू आलू बन रहे हैं ना,
आलू आलू आलू
<laughs> आलू गाजर, आलू मटर, बंद गोभी, आलू आलू, दो दिन से आलू आलू।
आलू का आलू, बस आलू ले आओ अब।
तो चलिए जी, बच्चों को खाना खिलाने के बाद मैं आ गई हूँ सीधा किचन में। और मैं अपनी कढ़ाई का ये सारा सब्जी है जो वो पलट के रख दूंगी एक बर्तन में और फ्रिज में रख दूंगी, और बर्तन खाली हो जाएंगे, ये भी मुझे धोने हैं तो। और मैं यहाँ से खाली कर दूंगी। ये जो काउंटर टॉप मेरा भरा हुआ दिख रहा है, सारा सामान मुझे यहाँ से हटाना और अच्छे से सफाई करनी है।
तो दूध भी मेरा गर्म हो गया और दूध मैंने ढका नहीं था क्योंकि दूध गर्म हो रहा था ना, गैस कम कर रखी थी धीरे धीरे दूध पक रहा था। तो फिर ढकती तो निकल जाता ना, इसीलिए फिर मैंने ढका नहीं था। अब पक गया है, गैस मैंने बंद कर दी, अब ढक के रख दूँगी। और मैंने कढ़ाई भी खाली कर दी और सब्जी भी ढक के रख दूँगी। और ये रोटियां बची हुई थी मेरी, ये जो निकाली है मैंने साइड में रखी है, डब्बे में रखी थी। ये रात की रोटी थी कल रात की, तो मैंने डब्बा भी साफ़ कर दिया और रोटी निकाल दी है बासी। रोटी कोई नहीं खाता रात की, एक दो बजती है तो मैं ही सुबह खाती हूँ तो खाती हूँ, अगर मैं नहीं ना खाऊँ ना तो रोटी बच जाती है। तो ये मैं गाय को दे दूँगी, गौ ग्रास वाले आते हैं ना यहाँ पे गाड़ी लेके, उसको मैं सुबह ये दे दूँगी। तो मैं ये भारी टांग दूँगी और ये डस्टर वगैरह वो सब साइड में हटा दूँगी। ये दो डस्टर मैंने धुले थे, ये मेरे साफ़ है बिल्कुल। किचन के डस्टर साफ़ ही होने चाहिए क्योंकि रोटियां मैं उसमें डस्टर में लपेटती हूँ ना, और घी की रोटी होती है तो कई बार स्मेल सी होती है, तो उस चीज़ का मुझे बड़ा डर रहता है, इसलिए मैं डस्टर जल्दी जल्दी धोती रहती हूँ। और ये शैम्पू है, ये भी मैं बाथरूम में रखाऊंगी, पाउच मंगाए थे मैंने। तो बस वो रखने के बाद अब मैं गैस साफ़ कर दूँगी हटा के इसे अच्छे से। और शाम को पानी आया था, मैंने मशीन लगा ली थी, कपड़े धुल रहे हैं मेरे। और पानी मेरा टंकी में ना बैल नहीं बज रही आजकल, पता नहीं क्या हो रहा, तो वो सारा पानी नीचे निकल जाता है रोज़। तो मैं इनको कह रही थी कि नीचे कोई बोले ना, वैसे तो कोई कुछ नहीं कहता, पर फिर भी ये है ना कि पानी गिरता रहता, वेस्ट नहीं होना चाहिए पानी। तो मैं इनको कह रही थी कि बैल लगवा लो या फिर इसमें पाइप छोड़ लो नीचे, पानी पता चल जाएगा जब टंकी भर जाएगी तो, क्योंकि पानी वेस्ट होता है तो अच्छा नहीं लगता ना। वैसे भी पानी की कितनी ज़्यादा वो रहती है, तो पानी की अहमियत हमें समझनी चाहिए। मैं तो पानी को बहुत ज़्यादा देख के यूज करती हूँ। तो बस काउंटर टॉप भी मेरा साफ़ हो गया। और ये थोड़ी सी दही बची थी तो दही जमाने के लिए रखी है ये मैंने, इसे साइड में रख दूँगी। और अब मैं बादाम भिगोऊंगी सुबह के लिए, क्योंकि गुड्डू ऐसे नहीं खाता, इसे भिगे हुए पसंद है, तो मैं सबके ही भिगो देती हूँ, दो दो तीन तीन। और बस अब मैं अपने बर्तन धो लूँगी, दो तीन ही बर्तन है मेरे, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि मैं साथ के साथ बर्तन साफ़ करती रहती हूँ ना, तो फिर मेरे बर्तन ज़्यादा नहीं होते। और कढ़ाई चेंज करानी है मुझे, देखूँगी कब तक कराती हूँ, सोचती तो हूँ करा लूँ करा लूँ, पर वही है कई काम ऐसे पेंडिंग रह जाते हैं ना, बस सोचने सोचने में रह जाते हैं, काम हो तो पाते नहीं है। तो बस बर्तन मेरे धुल गए। तो यही मेरे दो चार बर्तन थे, बर्तन मैंने धो के, और बर्तन लगाने भी हैं मुझे, टोकरी में भरे हुए रखे हैं, वो सब बर्तन मैं स्लिप में लगाऊंगी, क्योंकि सूखने के बाद बर्तन ना फिर इसमें रखे रहते हैं तो जगह से घिरी हुई लगती है, और फिर बाकी बर्तन है वो भी कहाँ रखूँ, इसीलिए फिर बर्तन इसमें सूख जाते हैं ना रखे रखे टोकरी में, तो फिर मैं इनको लगा देती हूँ रोज़।
आज तो मैंने बाहर से धुलाई कर दी थी क्योंकि एक वीडियो बनाई थी ना मैंने आज दोपहर में बनाई थी, मैट साफ की थी मैंने, धुलाई की थी मैट की, तो धुलाई मैंने बाहर से कर दी थी, पोछा वगैरह सब अच्छे से मेरा हो गया था वैसे तो। और दोपहर में जब मैंने दवाई ले ली थी ना, आराम हुआ था, उसके बाद मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया था। फिर तो ये लगा लो आपके शाम ही हो गई थी धीरे धीरे, बस फिर मैं अपने कामों में लगी गई थी। मैंने सारा झाड़ू पोछा सब सुबह करके और फिर मैं लेट ही गई थी। फिर सीधा मैं शाम को उठी थी, अपना एक वीडियो बनाया और फिर से लेट गई थी मैं। तो बस ये डस्टर भी मैं सरफ से धो के रख दूँगी क्योंकि मेरा तो यही रहता है बार बार में, मेरा क्यों सभी का रहता है, डस्टर क्लीन ही रहना चाहिए, सभी ये ऐसे ही करते हैं, तो मैं भी ऐसे ही करती हूँ, बस बार बार में धुलने पे ही रहता है ये मेरा। तो बस नीचे से भी मैं ये सारा सामान सेट करके रख दूँगी, ज़्यादा फैला हुआ लग रहा था ना तो फिर अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ से ये सारा कुछ करके और झाड़ू लगाऊंगी और बस किचन में पोछा लगाऊंगी, और तो मेरा साफ़ है। किचन में एक बार काम करके और रात को पोछा लगा दो ना तो बिल्कुल क्लीन मिलती है सुबह, फिर ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और सफाई रहती है तो फिर अच्छा लगता है। तो बस अब मैं ये काम करके और फिर आ गई थी कपड़े सुखाने के लिए, क्योंकि कपड़े मैंने धो दिए हैं, मशीन लगा दी थी मैंने, खाना बन रहा था जब तक मैंने सोचा कपड़े भी धुल जाएंगे। तो बस मैं खाना खा के और किचन का काम निपटा के आई हूँ, तो मैंने सोचा अब मैं कपड़े भी सुखा देती हूँ। और इसमें गुड्डू के कपड़े भी है जो इसे पहन के जाने होते हैं, स्कूल की ड्रेस है वैसे सुख ये तो इसकी सूखेगी नहीं सुबह तक शायद मुझे लग रहा है, पर दूसरी ड्रेस पहन के जाएगा कल, तो ये ये वाली से चाहिए भी नहीं। तो बस ये वाला कमरा संभालूंगी मैं, बच्चों ने फैला दिया यहाँ पे। और ये जो पुतली सी टंगी हुई है ना, गुड़िया के दादा इससे डर रहे थे, माँ बता रही थी, यूँ कह रही नहीं ऐसे करके रख दो उल्टा, मुझे सामने दिख रही है ये। तो मैं इस बात पे हंस रही थी कि अच्छा इससे डर गए, तो कह रही हाँ ये, फिर मैंने इसका उल्टा मुँह करके रख दिया। तो अभी मैं ना कपड़े सुखा के आई हूँ अपने, मेरे कपड़े सुबह तक सूख जाएंगे। तो काम मेरा फिनिश हो गया, किचन भी मैंने साफ कर दी और मेरा बस दो चार कपड़े हैं वो मैं तय करके रखूंगी, क्योंकि फिर सुबह काम बहुत ज़्यादा फैल जाता, क्या क्या काम करे समझ ही नहीं आता। तो फिर मैं जो भी काम मैं रात में फ्री हो जाती हूँ ना नौ दस बजे से पहले, दस बजे से पहले, तो फिर मैं अपना काम फिनिश कर लेती हूँ। अभी नौ ही बजे हैं, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ।
तो बच्चों को खाना खिला दिया मैंने, सारा काम कर लिया और अब मैं करूँगी अपने कपड़ों की तय, क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना तो फिर मुझे आलस आने लगता है देख के कि कपड़े बहुत ज़्यादा हो गए। इसलिए जब भी धुलते हैं ना कपड़े तो मेरे दस बारह कपड़े एक साथ धुलते हैं तो उनको मैं तय करके फिर रख देती हूँ, क्योंकि फिर ज़्यादा फैलता है ना काम, आप लोगों को भी पता है इसीलिए। तो इसके पापा तो गए अभी सामान लेने, तो ये आएंगे जब तक मैं बस और जो भी कुछ है मेरा काम प्रेस वगैरह करने का वो कर लूँगी। और खाना हमने तीनों ने खा लिया, बस यही रहते हैं, आएंगे तो मैं खाना गर्म करके इनको दे दूँगी, तो ये आके खाना खाएंगे बस। और जो मेरे दो तीन बर्तन होंगे वो मुझे धुलने हैं, बाकी तो सब मैं करके आ गई। मेरे बर्तन भी धुले हैं सारे और कपड़े भी मैंने सुखा दिए हैं। और आज हमारे नीचे ना कोई शादी वगैरह टेंट वेंट लगा है, तो वही मैं देख रही थी नीचे। तो जब कुछ होता है ना तो अच्छा लगता है, कुछ भी ऐसे प्रोग्राम हो या कोई भी पड़ोस में भी हो, गली में कुछ भी लग जाए टेंट वगैरह तो अच्छा लगता है ना, देखते रहते बार बार में अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है। और हमारे पास में ना जगह खाली पड़ी है साइड में, मैं तो गुड्डू को कहती हूँ कि इसमें ना ये बारात वगैरह और वो सब प्रोग्राम होता रहे तो अच्छा लगता है, मन सा लगा रहता है। और ना कभी कभी तो डीजे की आवाज़ अब ज़्यादा तो नहीं, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई भी है, सब कुछ है, पर कभी कभी सुनने में अच्छी लगती है लाउड स्पीकर, ऐसे लगता है कि हाँ अच्छे अच्छे गाने से चलते रहे डीजे पे और अच्छा लगता है ऐसे। तो चलिए फिर आगे की वीडियो मैं आप लोगों को कंटिन्यू करके दिखाऊंगी। मुझे नहीं पता ये वीडियो मेरी कितनी बनी होगी, कितनी जाएगी। अगर मेरी ये कंप्लीट हो गई होगी तो मैं इसे ही कंप्लीट करके डाल दूंगी। तो कैसी लगती है आपको मेरी वीडियो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताया कीजिए। और तो फिर मैं ये कपड़े तय कर लेती हूँ जो मेरे दो चार हैं, जब तक मैं अपना काम फिनिश कर लेती हूँ। चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से। तो अब मैं गुड़िया के पास कैमरा लेके आई हूँ और अभी मुझे देख के ना सोने की एक्टिंग कर रही थी ये, और जैसे ही मैंने कैमरा ऑन किया तो फिर जग गई।
और क्या गाइस, एक्टिंग तो करते ही रहना चाहिए।
एक्टिंग की तो क्या बोलते हैं, दुकान है गुड़िया, दुकान है एक्टिंग की तो गुड़िया, है ना।
दुकान है। हाँ और क्या बोलना चाहते हो बोलो।
तो अब मेरे सब्सक्राइबर को गुड नाइट बोल दो।
गुड नाइट गाइस, अभी तो रात हो रही है, आप पता नहीं किस टाइम वीडियो देख रहे होगे, पर मैंने गुड नाइट कर दिया, चाहे आपको गुड मॉर्निंग चाहिए हो, पर अभी आप गुड नाइट से काम चला लो।
लेकिन हम तो हाँ, तो फिर सुबह चालू करेंगे तो फिर गुड मॉर्निंग भी हो जाएगा, तो फिर गुड मॉर्निंग बोल देना।
हाँ।
आजा गुड्डू, तुझे भी आना है? अरे आ जाना।
<laughs> कैमरा शाय।
<laughs> हाँ, और सोने की एक्टिंग करेगी गुड़िया, इतनी तेज है, जैसे ही मैं आऊंगी ना तो आंखें बंद कर लेगी, यूं सोचेगी हाँ गुड़िया तो टाइम से सो गई आज। लेकिन मुझे पता है इसका, ये सोती नहीं है टाइम से, सोती होती नहीं है ये, ये बारह बजे से पहले बिल्कुल भी नहीं सोती, मुझे सुला के सोती है।
नहीं गाइस, ऐसे थोड़ी सोते हैं। मैंने पहले इतनी अच्छी थी कि मैं आठ बजे से आठ बजे के बाद सो ही जाती थी, चाहे मैं खाना खाऊं ना खाऊं, मेरे को कुछ मिले ना मिले, बस मैं सो जाती थी।
वजह से।
पर अभी पर अभी लॉकडाउन हो रहा है तो फिर आदत बिगड़ गई, क्या कर सकते हैं, दोबारा सुधार लेंगे, स्कूल खुल गए।
हाँ पहले पहले रूटीन बहुत अच्छी थी। और देख तेरा मोती कहाँ से झाँक रहा देख।
मोती, इसका नाम मोती भी है गाइस, इसका नाम रूबी भी है।
इसके भी बहुत सारे नाम रखे जैसे हमने अपनी गुड़िया के रखे हैं सारा के, इसके भी नाम है।
हाँ तो गाइस इसके मोती भी नाम है इसका, रूबी भी नाम है इसका।
चलो फिर ज़्यादा बोर कर रहे हैं हम अब अपने सब्सक्राइबर को ज़्यादा बोर कर रहे हैं।
मोती ज़्यादा अच्छा नाम लगता है। हाँ हाँ रोको रोको फिर, बाय
<laughs> चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए good night, have a nice day.
bye, हाँ बाय।
और हैव ए नाइस डे नहीं, स्वीट ड्रीम। तो तो चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से एक अच्छी सी वीडियो के साथ।
हाँ।
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।